तो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बौद्ध धर्म के बारे में। बौद्ध धर्म का परिचय क्या है, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कहाँ तक हुआ और बौद्ध धर्म की शिक्षाएं हमें क्या मिलती हैं, तो सारा कुछ डिटेल में बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बौद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक यानी कि बौद्ध धर्म के जन्मदाता गौतम बुद्ध जी को माना जाता है। उनका बचपन का नाम यानी कि गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में फाइव सिक्स थ्री ईस्वी पूर्व में नेपाल की तराई में कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी वन में उनका जन्म हुआ था। उनके पिता का नाम शुद्धोधन थे, जो कि कपिलवस्तु के शाक्यगण के प्रधान थे, शाक्यगणों के प्रधान थे। और उनकी माता का नाम महामाया था, जो कि कौशल राजवंश की राजकुमारी थी। जब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ यानी कि शैशव काल में थे, तब उनकी माता का मृत्यु हो गया। उनके बाद जब उनकी माता का देहांत हो जाता है, उसके बाद सारा का सारा पालन पोषण उनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने भार में आ जाता है। इनका पालन पोषण इन्हीं के हाथों होता है। सिद्धार्थ जो है यानी कि गौतम बुद्ध बचपन से ही बहुत चिंतनशील स्वभाव के थे। हमेशा वे एकांत में बैठकर जीवन मरण, सुख दुख आदि विषयों पर गंभीरतापूर्वक विचार किया करते थे, ठीक ना। इस प्रकार सांसारिक जीवन से वे विरक्त हो चुके थे। उनके पिता ने इनकी यह हालत देखते हुए उनके सोलह वर्ष में ही उनकी शादी करवा दी और जो शादी करवा दी थी वह राजकुमारी थी यशोधरा, जो कि अत्यंत खूबसूरत यानी कि बहुत ही अच्छा सुंदर दिखते थे। परंतु सिद्धार्थ सांसारिक दुखों के वास्तविक संतोष नहीं पा सके। इन सांसारिक सुखों में ही उन्हें वास्तविक संतोष नहीं मिला। तब वे मानव जीवन के चार दृश्यों को देखें और चार दृश्यों को इनके जीवन का रूप बदल दिया। वे चार दृश्य कौन कौन से थे? देखिए, चार दृश्य थे। सिद्धार्थ ने चिंतन को बहुत प्रभावित किया और उन्होंने एक बूढ़े व्यक्ति को देखा जो कि अपनी बूढ़ी, जो बूढ़ा था वह अपने शरीर से जर्जर हो चुका था, और एक बीमार व्यक्ति को दिखा जो कि पूरे दुख से भरा हुआ था, और तीसरा देखा एक मृतक जो कि जिसके पीछे कई व्यक्ति रोते रोते जा रहे थे, और एक चौथा व्यक्ति देखा जिसका नाम था सन्यासी, यानी कि वह सन्यासी साधु संत जैसा व्यक्ति था। और इन सब दृश्य को देखते हुए गौतम बुद्ध का जो हृदय था ना, वह मानवता के दुख में फंसकर रह गया और उनका हृदय पूरी तरह से खिन्न हो उठा।
गंभीर सांसारिक समस्याओं में उनके जीवन का मार्ग बदल दिया। इन समस्याओं के समाधान के लिए उनतीस वर्ष 29 ईयर की आयु में उन्होंने अपनी पत्नी और उनका एक पुत्र हो चुका था जिसका नाम राहुल था, उन दोनों को सोते हुए आधी रात को छोड़कर घर से फरार हो गए, यानी कि गृह त्याग कर दिए। जब वे गृह त्याग यानी कि घर से चले गए तो इस घटना को नाम दिया गया महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना को कहा जाता है। और जब महात्मा बुद्ध उनतीस वर्ष की आयु में घर छोड़कर चले गए, इसके पश्चात वे ज्ञान की खोज में यानी कि एकदम शुद्ध चेतना की खोज में, ज्ञान की खोज में कई वर्षों तक भटकते रहे और अंततः 16 वर्ष की कठिन साधना के पश्चात वैशाख पूर्णिमा के रात्रि को उरुगवेला या नदी के किनारे, जो कि बोध गया में है, निरंजना नदी के तट पर, उरुगवेला में निरंजना नदी के तट पर एक पीपल वृक्ष, जिसे बोधि वृक्ष भी कहा जाता है, बाद में बोधि वृक्ष कहा जाने लगा, पीपल वृक्ष के नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। इसके बाद वे बौद्ध के नाम से जाने जाने लगे। इससे पहले वे सिद्धार्थ के नाम से जाने जाते थे। गौतम, ठीक है ना, गौतम बुद्ध इन्हीं के बाद यह जाने जाने लगे, विख्यात हो गए गौतम बुद्ध के नाम से। ज्ञान की प्राप्ति के पश्चात बुद्ध ने सबसे पहले वाराणसी, जो कि उत्तर प्रदेश में है, के निकट सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ में अपना पहला उपदेश दिया, प्रथम उपदेश दिया, जिसे धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। जब गौतम बुद्ध ने यह अपना प्रथम उपदेश दिया, इसे धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। अस्सी वर्ष की आयु में जब वे कुशीनगर में एक तेली के घर में भोजन किए और तब उन्हें पेचिश हो गई, जिसके कारण उनकी मृत्यु हो गई। बाद में गौतम बुद्ध ने यह बताया था कि इसका कारण तेली नहीं बल्कि उनकी मृत्यु निकट आ चुकी है। और जब यह मृत्यु हो गई, घटना हो गई, तो इसे महापरिनिर्वाण कहा गया। ठीक, महापरिनिर्वाण कहा गया गौतम बुद्ध की मृत्यु को। अब देखिए गौतम बुद्ध से संबंधित कुछ चिन्ह बता रहा हूँ, इसे ध्यान से सुनिएगा। गौतम बुद्ध की जन्म के घटना का प्रतीक चिन्ह है कमल और सांड। दूसरा है गृह त्याग, तो गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना का चिन्ह है घोड़ा। तीसरा है ज्ञान, तो ज्ञान यानी कि गौतम बुद्ध के ज्ञान का चिन्ह रखा गया है पीपल का वृक्ष, जिसे बोधि वृक्ष भी कहा जाता है। और चौथा है निर्वाण, निर्वाण जिसका चिन्ह पद चिन्ह रखा गया है। और पांचवा है मृत्यु, और मृत्यु के रूप में स्तूप का चिन्ह रखा गया है। अब हम बात करने वाले हैं गौतम बुद्ध के अष्टांग मार्ग, यानी गौतम बुद्ध ने जीवन और मृत्यु के बंधन से छुटकारा पाने के लिए आठ प्रकार के सिद्धांत बताए, जिसे अष्टांगिक नियम या अष्टांगिक मार्ग कहा गया।
अब ये जानते हैं इन अष्टांगिक मार्गों के नाम। पहला नाम है सम्यक दृष्टि, दूसरा नाम है सम्यक संकल्प, तीसरा नाम है सम्यक वाक, चौथा नाम है सम्यक कर्म, पांचवा नाम है सम्यक आजीव, पांचवा के बाद छठा नाम आ जाता है हमारा सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति तथा सम्यक समाधि। ये गौतम बुद्ध के आठ सिद्धांत हैं जो कि अष्टांग मार्ग के नाम से विख्यात है। अब आइए शुरू करते हैं गौतम बुद्ध की शिक्षाओं के बारे में, ठीक ना, जो बौद्ध धर्म की शिक्षाएं कही जाती हैं। तो बुद्ध ने कहा कि संसार, पूरा का पूरा संसार दुखमय से भरा हुआ है, दुख से भरा हुआ है, और लोग केवल अपनी इच्छा, अपनी लालसा, अपनी तृष्णा, जो बोलिएगा इच्छा, लालसा, तृष्णा तीनों एक ही चीज़ है, इनके कारण ही लोग दुख पाते हैं। अपनी इच्छा, अपनी तृष्णा और अपनी लालसा के कारण ही लोग दुख पाते हैं। यही सब भी दुखों का कारण है। यदि इन पर विजय प्राप्त कर ली जाए तो निर्वाण यानी कि मोक्ष प्राप्त हो जाएगी। निर्वाण बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य था। निर्वाण का अर्थ है दीपक का बुझ जाना, अर्थात जीवन और मृत्यु के चक्र से मुक्ति पा जाना, अर्थात मोक्ष पा जाना, ठीक ना। यह गौतम बुद्ध की शिक्षा थी। गौतम बुद्ध ने आगे क्या कहते हैं कि बोलते हैं कि गौतम बुद्ध दुख से छुटकारा पाने के लिए आठ प्रकार के साधन अपनाए, जिसे अष्टांगिक मार्ग कहा गया। अभी जो मैंने बताया आपको, उनकी शिक्षा न तो अत्यधिक कठिन थी और न ही अत्यधिक आसान। वह बीच बीच का मध्यम मार्ग को अपनाना चाहते थे और ये लोगों को अपनाने के लिए कहते थे। यज्ञ, कर्मकांड तथा पशु बलि जैसी कुप्रथाओं ने बुद्ध का जमकर विरोध किया। वे मानव जाति में समानता लाना चाहते थे। उन्होंने जाति प्रथा, छुआछूत तथा अन्य भेदभाव को गलत बताया। उन्होंने अपने संघ का द्वार सभी जातियों के लिए खोल दिया, चाहे वह ब्राह्मण जाति हो या शूद्र जाति हो, किसी भी जाति, किसी भी धर्म, सभी कोई उनके शिष्य बन सकते हैं। धार्मिक दृष्टि से उदार थी उनकी धार्मिक नीति। अब हम उन्हें ज्ञान की अपेक्षा जो नैतिक बल दिया, बुद्ध के उपदेश, ठीक, बुद्ध के उपदेश मूल्य लक्ष्य मानव जाति को दुखों से छुटकारा दिलाना था। उनके उपदेश सरलता और व्यवहारिक दिखाई पड़ती थी, जिसके कारण बौद्ध धर्म में काफी लोग यहाँ पे जुड़ गए हैं। देखिए, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न माने जाते हैं। कौन कौन? बुद्ध, संघ और धम्म। और बौद्ध धर्म जो ग्रंथ दिए बुद्ध ने, जो अपने प्रवचन दिए, इन्हें पुस्तकों में बनाया गया और तीन रत्न, तीन पिटक बताए गए। कौन कौन? त्रिपिटक। देखिए, बौद्ध धर्म में उपदेशों को तीन भागों में बांटा गया। बौद्ध धर्म के सारे के सारे उपदेश यानी कि मोटिवेशनल जितने भी स्पीच थे बौद्ध धर्म के, वे तीन भागों में बांटे गए हैं। इन्हें पिटक कहा जाता है। तीन पिटक, जो यह तीनों पिटकों की अध्ययन कर लेता है उसे त्रिपिटकाचार्य कहते हैं। राहुल सांकृत्यायन जो लेखक हैं प्रसिद्ध, उन्होंने इन तीनों पिटक जो हैं, ये तीनों पिटक, सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, तीनों पिटकों का अध्ययन किया है, जिसके कारण उसे त्रिपिटकाचार्य कहा जाता है। यानी कि जो भी व्यक्ति इन तीनों पिटकों का अध्ययन करता है उसे त्रिपिटकाचार्य कहा जाता है। अब देखिए ये तीन पिटक कौन कौन से हैं। तो पहला है सूत पिटक, जिसमें बुद्ध के उपदेश रखे गए हैं। दूसरा है विनय पिटक, जिसमें भिक्षुओं के अनुशासन संबंधित बातों को बताया गया है। और तीसरा है अभिधम्म पिटक, जिसमें सांसारिक और दार्शनिक विचार रखे गए हैं। ये तीन पिटक हो गए हैं। अब हम बात करते हैं बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार। जी हाँ, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार, जैसा कि हम सभी जानते हैं, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार भारत के अलावा अन्य कई देशों में हुआ। आपको जानकारी के लिए बता दूं कि पूरा का पूरा जो जापान है और चीन, यहाँ पे बौद्ध धर्म के शरणागत यानी कि बौद्ध धर्म के लोग रहते हैं। भारत में अनेक महान राजाओं ने इस धर्म को ग्रहण किया और इसके प्रचार प्रसार के लिए अपने राज्यों को लगा दिया। अपने ऐसे राजाओं में सबसे प्रथम नाम आता है बिंबिसार, अजातशत्रु, कनिष्क, हर्षवर्धन आदि प्रमुख थे। अशोक, जिसका आप नाम सुनते ही होंगे, सम्राट अशोक ने अपनी धर्म को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाई इस बौद्ध धर्म को। और चीन, जापान, कोरिया, श्रीलंका, दक्षिण पूर्व एशिया के कई देशों में ये अपने बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए राज्य के कर्मचारी भेजे। यहाँ तक कि अपनी पुत्र और पुत्री को भी अशोक ने भेज दिया था विदेश बौद्ध धर्म का प्रचार के लिए। अब हम बात करते हैं बौद्ध धर्म की देन। तो देखिए, बौद्ध धर्म में अहिंसा, शांति, बंधुत्व, सह अस्तित्व आदि का आदर्श दिया गया। अशोक, कनिष्क, हर्ष आदि राजाओं ने जो धार्मिक सहिष्णुता अपनाई थी वे बौद्ध धर्म से प्रभावित थे, यानी कि वे बौद्ध धर्म के नीतियों का पालन करते थे। अशोक ने युद्ध विजय की नीति का परित्याग कर धम्म की विजय की नीति अपनाई। इसका अध्ययन आगे हम बताएंगे। बौद्ध धर्म का प्रभाव भारतीय कला, सत्यापथ कला में भी हमें दिखाई देता है और इसके विकास में भी काफ़ी प्रमाण मिला, जैसे सांची का स्तूप सारनाथ में जो स्थित है, उसके बाद अजंता की गुफाएं, उनके प्रसिद्ध चित्रकारियाँ वहाँ पे दिखाई गई हैं। संग्रहालयों में भी इनके बौद्ध धर्म की कई मूर्तियाँ मिल जाती हैं। और सबसे बड़ी है कार्ले की गुफा। आपको जानकारी के लिए बता दूं कि कार्ले की गुफा महाराष्ट्र में लोनावाला के निकट कार्ली में स्थित है और यह चट्टान काटकर निर्मित प्राचीन बौद्ध विहार बनाए गए हैं। देखिए, बौद्ध विहार किसे कहते हैं? तो बौद्ध विहार उस उन स्थानों को कहा जाता था जहाँ पे बौद्ध धर्म के भिक्षु यानी कि बौद्ध धर्म का पालन करने वाले जो शिष्य थे वे रहते थे। ये बौद्ध धर्म की कला और सारी के सारी बौद्ध धर्म का परिचय, प्रचार, शिक्षाएं आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर ली। तो I hope, मैं उम्मीद तो कर ही सकता हूँ कि इस वीडियो में बौद्ध धर्म के संबंधित आपने काफ़ी सारी जानकारियाँ पा ली होंगी। तो प्लीज़ यार, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब करते जाइएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अन्य कोई दोस्तों तो प्लीज़ उन तक वीडियो शेयर कीजिएगा।
बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं, प्लीज़ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए भाई अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा।